हम آर्मी वाले बंदे हैं मैडम शेर की सवारी और फ्यूचर फोलजी की यारी एक किस्मत वाली को मिलती है कि इप कुछ लड़कियां बोलती है न libraries की लड़के पसंद नहीं मैंने भी बोल दिया इसेरों के साथ सेरमी अच्छी लगती हैं बंदरियां और बक्रियां नमबर वन एक फौजी बहुत ही कम उम्र में अपने घर से दूर हो जाता है और उसके दोस्तियार भी कैंटीन के सस्ते समान मगवाने के लिए उसको याद करते हैं नमबर टू फौज में कभी पॉलिटिक्स नहीं होती लेकिन सबसे ज़्यादा पॉलिटिक्स फौज के ऊपर होती है मिशन पूरा होने के बाद भी इनसे सबूर होती है मुझे लगता है कि मेरे सारे हौब अदूरे रह जाएंगे प्यारे हो मुझे शक है कि मेरी मौत जवानी में हो दी मैं मंदिर भी गया तेरे लिए मैं मस्ज़द भी गया तेरे लिए गुरु द०ारे में रो रोकर मांगा तुझे अब तू बता तूने क्या किया मेरे लिए यह तस्वीरे एक दिन यादे बन जाएगी कल न जाने किसकी उम्र पूरी हो जाएगी जब तक साथ हो महबत से रहो ये दोस्ती फिर पैसों से ना खरी दे जाएगे मैं पागल नहीं जद्दे हूँ और जद्द्देशों का कोई अस्पताल नहीं हो साथ अगर मुझे चाहने वाले हजारों मिल जाए तभी मेरी पहली और आखरी पसन सिर्फ तुम रहोगी धू आती है सीने में यह जिंदगी है साहिब उलजेगी नहीं तो सुलजेगी कैसे बिखरेगी नहीं तो निकरेगी कैसे अगर रात को नींद आ जाया करे तो सुझाया करो आधी रात को जगने से मुखबत बापिस नहीं मिलती है कमांडो साथ दिन है तुम्हारे पास आठवे दिन की पहली किरन यूनिट तारेक यूनिफार्म और मैं तुम्हारा दिन गोर से सुनियेगा दसजार की बरती में एक लाग लोग दोड़ते हैं रेस में तो एक मेरे फोजी भाईयों के लिए के शेर वर्गा जिगर है और जिगर मैं दम है फोजी भाई तेरे खातर तो मैं जितना बोलू तना कम है अपने घर परिवार ने छोड़ वो चले जा वैसे फोज मैं बसता भर के यादा का अर्मा बापु की तो आग से दरिया बैता है तू के ती की देरा चांद हो है और चांद हमेशा रहता है बस्ता है